नमस्कार किसान साथियो मैं आपका अपना सचीन चोहान आपके ही अपने यूट्यूब चैनल अपनी मिट्टी में आपका स्वागत करता हूँ किसान साथियों जैसे के आप वीडियों में देख रहे हैं हम फिर से पहुंचें एक पापुलर के खेत में दूर तक जहां तक आपकी नजर जाएगी पापुलर ही पापुलर खड़े हैं बड़ा लंबा प्लोट किसान भाई ने खेत को पानी लगाया है कुछ दिन पहले और इसके बाद शायद गेहों की तैयारियां की हुई हैं खेत को साफसुतरा किया हुआ है आज की वीडियो बड़ी महत्वपूर्ण होने वाली है किसान साथियो वीडियो के साथ अंत तक जुड़े रहें वीडियो पूरी देखें तभी आपको जानकरी पूरी मिलेगी तभी आपको बात समझ आएगी आज जो महत्यपूर्ण बात आपको बताने जा रहे हैं किसान साथियो वो बात ये है कि अच्छी नसल के पेड़ की पहचान कैसे करें आपको कैसे पता चलेगा अच्छी किसम का पेड़ कौन सा है मैं अक्सर अपनी वीडियो में आप लोगों को एक बात बताता हूँ विमको कमपनी में विमको एक सुनों का पेड़ ही सबसे बेस्ट क्यों हमारी पहली पसंद क्यों है देखिए सभी की अपने अपनी चोईस होती है अपनी अपनी पसंद होती है सबी को अपने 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 हिसाब से पेड़ लगाने का पूरा अधीकार है वो सब की अपनी personal choice है मैं उसमें नहीं जाना चाहूंगा लेकिन मेरा जो देश्य है मेरा जो मकसद है वो किसान भाईयों को सही जानकारी देना है ताकि उनके साथ किसी प्रकार का कोई छलक पटना हो, किसान भाईयों का कोई नुकसान ना हो किसान साथ यो जो अच्छी नसल के पेड़ होते हैं जैसे विम को एक सुनो जो मैं लगाता हूँ उसमें और अन्या वेराइटी में क्या अंतर है पेड़ सभी अच्छी है, मैं ये नहीं कहूंगा लेकिन थोड़ा संतर है, वो बारीकी से मैं आज आपको बताना चाहूंगा क्यों हमें देशी पेड़, साधारन पेड़ क्यों नहीं लगाने चाहिए उसका हमें क्या नुकसान होता है किसान साथियों जैसे के इसी पेड़ से शुरुवात कर लेते हैं आप इस पेड़ को देख रहे हैं यह यहां से शुरुवात हुई पेड़ की, यहां आकर यह पेड़ खराब और उपर जाओंगा मैं, यहां आकर आप देख सकते हैं बीच में देखिए मैं टेडा पन इसमें आप देख सकते हैं यहां पर ये पुरी खराब होगए यह तिर्चा हो गएया यहाँ पेड में तिर्चापन यह देशी पेड लगाने का नुकसान आगे और भी पेड है पेड अच्छा है मोटा ताजा लेकिन यह देखिए उपर जाकर इसमें भी टेड़ापन जैसे के आप वीडियो में साफ साफ देख सकते हैं साफ साफ आपको नजर आ रहा है तिर्चापन औ और भी ऐसे बहुत से पेड हैं प्लोट में मैं आपको दिखाना चाहूंगा किसान साथियो यह देखिए यहां से पेड की शुरुआत हुई और यह जाते हैं उपर हाइट पर यह देखिए यहां पर इसमें भी टेड़ापन अब एक और पेड मैं आपको दिखाना चाहूं मेरे पसंदीदा पेड़ है विमको 109 जो मैं लगाता हूं अपने खेट में इस प्लोट में विमको 109 के भी कुछ पेड़ है यह बिल्कुल बाउंडरी पर खड़ा है किनारे पर एक पेड़ विमको 109 पहचान भी आपको बताऊंगा इस पेड़ की पहचान के होती है कि इसका कलर होता है वो आप अलगी देख सकते हैं ब्राउंड शेड होती है काफी अच्छा कार और यह बिल्कुल सीधी पोरी ओपर तक जहां तक भी आपकी नजर जाएगी आप देख सकते हैं विमको 109 का पेड़ कितना सीधा पेड़ सीधी पोरी अच्छा कार पैचान मैंने आप को बताई कि ब्राउंड शेड होती है इसकी तो किसान साथियो आप जब भी पेड़ लगाएं देखिए जब भी आप पेड़ लगाते हैं कम से कम 3-4 साल हमारी एरियमा तो 3-4 साल तो लगते हैं बहार जो और जगए जो जमीन है वहां कहीं 5 या 6 साल लगते हैं तो जब 4-5 साल के लिए अपने खेट को आप भर रहे हैं पेड़ से 4-5 साल के लिए आपका खेट बाउंड हो जाता है पेड़ से तो किसान साथियो क्यों अच्छी किसम के अच्छी नसल के पेड़ लगाए जाएं पेड़ को जब आप लेते हैं कहीं से नरसरी खरीदते हैं उसे ध दी चली थी पोरी और यहां कर उपर आकर थोड़ा से उपर जाकर फिर टेड़ापन तो किसान साथियो ऐसे पता चल जाती है लोकल देशी वेराइटी में क्या कमी होती है जैसे यह पेड़ है यहां से पोरी शुरू ही किसान साथियो और यह आप देख सकते हैं इसमें यहां के पेड़ लगाएं सोस समझ कर आप लगाएं जहां कहीं से भी आप नरशरी कर 싸 include आख बंद करके ना करीदें जब लें ज्यूंघ करेखकर कर करें भुझ ख होकर च्याइब करके पेड़ लें सिधे पेड़ कbre rate भी अच्छा मिलता है और देशी पेड़ अगर लगाओगे समय भी ज़्यादा लगाएगा तयार होने में और उसमें टेड़ अपन ज़्यादा होता है टेड़ी मेड़ी उसकी पोरी होती है तो फिर जब आप सेल करते हैं तो जो खरीदने कहीं आपको वहाँ नुक्सान होता है तो किसान साथियों जाच परक्कर पॉपलर की नरसरी खरीदें अच्छी नसल के पेड़ लगाएं देखकर पेड़ लगाएं आज की वीडियो आपको कैसी लगी आप वीडियो देखकर लाइक कमेंट करके जरूर बताएं और नए साथियों से कहना चाहूंगा चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यावाद